Hello everyone, welcome to Coachify. आज के सेशन में हम लोग नंबर सिस्टम टॉपिक के ऊपर कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स को डिस्कस करने वाले हैं। देखिए, आपने काफ़ी बार एग्जामिनेशन में देखा होगा कि आपको नंबर सिस्टम में जहाँ पे कंप्यूटर अवेयरनेस का जो पोर्शन है वहाँ पे आपको decimal to binary, octal to binary, binary to decimal या फिर octal to Hexadecimal, इस टाइप के नंबर कन्वर्जन को आपको एक मार्क का क्वेश्चन डेफिनेटली देखने को मिलता है। वही हम लोग इस सेशन में डिस्कस करने वाले। आपको any base to any base का जो नंबर कन्वर्जन रहता है वो आपको इस सेशन के बाद में काफ़ी अच्छे से क्लियर हो जाएगा। और ये आपका कंप्यूटर अवेयरनेस का सेशन है, ये आपके इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग एग्जामिनेशन हो, I B P S R R B P O clerk mains हो या फिर आरबीआई असिस्टेंट मेंस का एग्जामिनेशन हो, जहाँ पे कंप्यूटर अवेयरनेस के क्वेश्चन देखे देखने को मिलते हैं, उसके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहने वाला है। मैंने अभी रिसेंटली सुपर कंप्यूटर एमसीक्यू सीरीज अपलोड की है कोचिफाई पे, यहाँ पे आई बटन पे आपको लिंक प्रोवाइड करा दूंगा, उसमें काफ़ी ज़्यादा यूजफुल हम लोग कंसेप्ट्स और एमसीक्यूज को डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए इस सेशन को शुरू करते हैं विदाउट एनी फर्दर ड्यू। तो चलिए अभी हम लोग डिस्कस करते हैं टाइप ऑफ नंबर सिस्टम। जैसे मैंने अभी आपको बताया, ये सेशन आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहना है फॉर आरआरबी और कंप्यूटर अवेयरनेस के जहाँ पे भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, काफ़ी ज़्यादा इस टाइप के क्वेश्चंस आपको देखने को मिलते हैं, जहाँ पे आपको नंबर सिस्टम पे number conversion from decimal to binary या फिर any base to any base आपको कन्वर्जन वहाँ पे एग्जामिनेशन में देखने को मिलता है। अभी हम लोग देखते हैं types of number system. Okay, यहाँ पे हमारे पास चार टाइप ऑफ नंबर सिस्टम रहते हैं। सबसे पहला है हमारा Decimal, सेकंड है Binary, थर्ड है ऑक्टल, then है Hexadecimal. Decimal का जो बेस रहता है वो रहता है हमारा टेन, ठीक है। डेसिमल्स में नंबर कौन से आते हैं? फ्रॉम जीरो टू नाइन तक, ठीक है। Zero one two three four five, ये हो गई हमारी decimal type, decimal number system. Okay, मैं आपको इतना अश्योरिटी देता हूँ कि ये सेशन देखने के बाद में आपको फिर से नंबर सिस्टम में कभी कंफ्यूजन नहीं होगा। ओके, नेक्स्ट है हमारा binary number system, जिसका हमारा जो बेस है ये हमारा टू और हमारे पास जो डिजिट्स है वो है जीरो या फिर Binary हमारा कंप्यूटर लॉजिक सिस्टम में हम यूज़ करते हैं, ठीक है। कंप्यूटर हार्डवेयर इसी लैंग्वेज को देखता है, एक तो वो जीरो, एक तो वो जीरो रहता है या फिर एक तो वन रहता है। ओके, एक तो ऑफ रहता है या फिर वन रहता है। नेक्स्ट is हमारा, नेक्स्ट है हमारा ऑक्टल, जिसका बेस रहता है एट, उसमें जो नंबर्स रहते हैं वो रहते हैं from zero to seven. Okay, zero one two three four five six seven, यही डिजिट्स हम लोग octal number system में जिसका बेस एट रहता है वो हम लोग यूज़ करते हैं। ये भी आपको कंफ्यूजन लग रहे होंगे, base eight, base two, base ten, मैं आपको सारी चीज़ें क्लियर करा दूंगा by the end of this session. Okay, fourth है हमारा Hexadecimal number system, जिसका बेस सिक्सटीन है और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आपने कुछ नंबर देखे होंगे A B six kind of, जिसका बेस सिक्सटीन रहता है, ये हमारा Hexadecimal number system है। यहाँ पे A B C D A F का भी एक वैल्यू रहता है, ठीक है। मैं आपको बताता हूँ, इसलिए मैंने आपको यहाँ पे कलर चेंज किया। बेस सिक्सटीन है Hexadecimal का, तो हम लोग डिजिट जो लेते हैं हम लोग जीरो टू नाइन तक लिखते हैं। आफ्टर नाइन के बाद हमारे पास क्या आता है, टेन, इलेवन, ट्वेल्व, थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन। यही बात आपको ध्यान में रखनी होगी, ठीक है।
जो काम का ए को हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं टेन से, ठीक है? इलेवन को अगर हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं बी से, ट्वेल्व को सी से, थर्टीन को डी से, फोर्टीन को ई से और एफ को जो हम लोग फिफ्टीन ऐसा नंबर हम लोग कंसिडर करते हैं। बट उसके जगह हम लोग यहाँ पे A B C D E F तक हम लोग कंसिडर करते हैं, सो that हम लोग बेस सिक्सटीन में जीरो टू फिफ्टीन तक कंसिडर करते हैं नंबर्स को। ओके, बट यहाँ से जो आफ्टर टेन के बाद में रहता है वो हमारे अल्फ़ाबेट्स रहते हैं फ्रॉम ए टू एफ। ये आपको ध्यान में रखना होगा। कंप्यूटर सिस्टम में कंप्यूटर मैंने इसकी जो हमारी सीरीज़ है उसमें भी मैंने आपको ये क्वेश्चंस इसमें डाला था, वहाँ पे भी मैंने आपको प्रॉमिस किया था कि इस टाइप का सेशन हम लोग लेंगे और ये आपके R R B P O clerk mains के फाइनल एग्जामिनेशन के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। ओके, तो चलिए हम लोग अलग अलग टाइप के नंबर सिस्टम कन्वर्जन देखते हैं। सबसे पहले आता है हमारा, एक मैंने यहाँ पे नंबर लिया है वन ट्वेंटी सेवन। यहाँ पे अगर आपको टेन दिख रहा होगा तो उसका मतलब क्या है, इसका बेस है टेन। ओके, तो बेस टेन होने के बाद में आपको पता लगना होगा, पता चलना होगा कि यहाँ पे जो नंबर सिस्टम है हमारा Decimal नंबर है, ठीक है। वन ट्वेंटी सेवन हमारा नॉर्मल नंबर है, ठीक है। इसको हमें किस किस नंबर्स में कन्वर्ट करना है। सबसे पहले हमें Binary में कन्वर्ट करना होगा। Binary से आपको ध्यान में रखना होगा कि उसका जो बेस रहेगा वो रहेगा हमारा टू। octal number system में कन्वर्ट करना पड़ेगा जिसमें हमारा आपका बेस रहता है एट। Hexadecimal में अभी मैंने आपको बताया था इसका बेस रहता है सिक्सटीन। ओके, ये हमें नंबर्स यहाँ पे फाइंड आउट करने हैं, ठीक है। चलिए अभी हम सबसे पहले हम लोग वन ट्वेंटी सेवन जो हमारा Decimal है उसको हम लोग Binary पे कन्वर्ट करते हैं। उसको हम लोग कन्वर्ट करने के लिए क्या करेंगे, Binary में कन्वर्ट करना है सिंपली वन ट्वेंटी सेवन को। तो दो दो मेथड से अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट, एक तो आप लोग two raised power zero, two raised power one इस मेथड से भी आप लोग सॉल्व कर सकते हैं, बट मैं आपको सिंपल बताता हूँ, आपको Decimal में दिया है, ठीक है, Binary में कन्वर्ट करना है जिसका बेस टू है तो सीधा सीधा आपको टू से डिवाइड करना पड़ेगा, ठीक है। तो वन ट्वेंटी सेवन का हम लोग टू से डिवाइड करना चालू कर देते हैं, ठीक है। टू से डिवाइड करते हैं तो सबसे पहले हमारे पास क्या डिजिट आता है, सिक्सटी थ्री, ठीक है। But sixty three sixty three into two two कितना होता है, वो होता है हमारा वन ट्वेंटी सिक्स, बट हमारा जो एक रिमाइंडर बचता है वो हम लोग यहाँ पे लिख लेंगे एक, ठीक है। फिर से हम लोग सिक्सटी थ्री को टू से डिवाइड करना है, बट एक कंप्लीट डिवीजन नहीं जाता है। सिक्सटी थ्री तो सिक्सटी थ्री को अगर हम लोग टू से डिवाइड करते हैं तो हमारे पास कितना आता है, थर्टी वन। ओके, थर्टी वन टू ज़ा सिक्सटी टू, बट यहाँ पे भी हमारा एक वन बचता है। थर्टी वन को अगर हम लोग टू से डिवाइड करते हैं तो हमारा फिफ्टीन टू ज़ा फिफ्टीन का हम लोग डिवाइड कर सकते हैं, हमारे पास फिफ्टीन टू ज़ा थर्टी आता है और हमारे पास बचेगा कितना, वन। फिर से हम लोग अगर फिफ्टीन को डिवाइड, इसको फाइनली डिवाइड करते जाना है, ठीक है। फिफ्टीन को अगर हम लोग डिवाइड करते हैं तो हमारे पास आ जाएगा सेवन, सेवन टू ज़ा फोर्टीन और बचा कितना वन। सेवन को अगर हम लोग टू से डिवाइड करते तो आ जा आ जाएगा हमारे पास थ्री, करेक्ट, बचेगा कितना हमारे पास वन। थ्री को अगर हम लोग टू से डिवाइड करते तो आ जाएगा हमारे पास वन और रिमाइंडर कितना, टू वन ज़ा वन, टू वन ज़ा टू, बचेगा कितना हमारे पास वन। और ये फाइनल वन को भी अगर हम लोग टू से डिवाइड करते हैं तो हमारे पास क्या कितना बचेगा, वो हमारे पास बचेगा वन, ठीक है, क्योंकि डिवीजन ही नहीं जाता, ठीक है, इसलिए हम लोग यहाँ पे ऐसा वन लिख लेंगे। अभी मैं आपको बताता हूँ, अगर हम लोग ऐसा इस 127 को लिखते हैं, ठीक है, तो ये जो वन की वैल्यू होगी ये होगी हंड्रेड प्लेस होगी, टू की वैल्यू होगी हमारी टेंस प्लेस, सेवन की वैल्यू हो गया हमारी यूनिट्स प्लेस, ठीक है। तो हंड्रेड को हम लोग कैसे लिखते हैं, हंड्रेड, वन ट्वेंटी सेवन को ट्वेंटी प्लस सेवन, तभी जाके हमारा वन ट्वेंटी सेवन आता है ना, ठीक है। बट यहाँ पे जो वन की वैल्यू ये है हमारा मोस्ट सिग्निफिकेंट डिजिट, ध्यान में रखिएगा। और ये जो सेवन है यहाँ पे, ये हमारा लीस्ट सिग्निफिकेंट डिजिट, इसका कोई महत्व नहीं है, सेवन का कोई महत्व नहीं है, ये मोस्ट सिग्निफिकेंट डिजिट है हमारे यहाँ पे वन, यहाँ से अगर हमारे ऐसा लिख ले तो, ठीक है, ये बात आपको ध्यान में रखनी होगी। अभी हम लोग इसको लिखना है तो कैसे लिखेंगे, अगर हम लोग बाइनरी में, ये तो आ गया हमारी वैल्यूज, जो यहाँ पे रिमाइंडर्स आते हैं, ठीक है, या जो ये जो आए ये हो गया हमारा बाइनरी में कन्वर्जन, जिसका हमने बेस देखा था टू है। अभी इसको लिखना कैसे, इसका लिखना, इसको आपको ऐसे फ्रॉम डाउन टू अप जाना होगा, ठीक है। बट 127 को अगर हम लोग ऐसा लिखना है जिसका बेस 10 है, तो इसको कन्वर्ट करते टाइम यहाँ से ये जो वन हो गया ये हो गया हमारा मोस्ट सिग्निफिकेंट डिजिट, ठीक है, और ये जो हो गया हमारा लिस्ट सिग्निफिकेंट डिजिट, ध्यान में रखिएगा। आप कोई दूसरा भी नंबर ले सकते हो, सो that आपको ऐसे लिखना चालू पड़े, चालू करना पड़ेगा। वन कितने वन आए यहाँ पे, one two three four five six seven, ठीक है, one two three four five six seven, okay, ये आ गया हमारा बेस टू, सो that ये अभी हमने फाइनली कन्वर्ट कर दिया from decimal number system to binary number system. तो इसका फाइनल आंसर क्या आएगा, ओके, सेवन टाइम्स वन, okay, one two three four five six seven, इसका बेस टू। अभी मैं आपको बता दूं इसको क्रॉस वेरीफाई कैसे करते हैं, ठीक है, ये तो हमारा आंसर आ गया। अभी आप बोलोगे इसको क्रॉस वेरीफाई कैसे करते हैं, ये जो हमारा टूरिस्ट सबसे लिस्ट सिग्निफिकेंट डिजिट है, टू रिस्ट पावर जीरो कंसिडर करो, इसको टू रिस्ट पावर वन, इसको टू रिस्ट पावर टू, ठीक है, ऐसे अगर इनका सबका एडिशन करते हो तो आपको कंप्लीट 127 ये Decimal में मिलेगा, ठीक है। टू रिस्ट पावर जीरो का क्या होता है, एडिशन होता है वन, टू रिस्ट पावर वन का कितना होता है टू, टू रिस्ट पावर टू का कितना होगा हमारा फोर होगा, then eight, then sixteen, then thirty two, sixty four, ठीक है। देखो यहाँ पे कितने one two three four five six seven, ठीक है, two raised power three, two raised power four, two raised power five, two raised power six, okay, यहाँ तक के मैंने आपको डिजिट बता दिए सो that आपको समझ में आएगा। टू रेस्ट पावर सिक्स कितना होता है सिक्सटी फोर। अगर आप sixty four, thirty two, sixteen, eight, four, two, one को अगर मिला लेते हो तो आपको वन ट्वेंटी सेवन ये आपको Decimal में नंबर मिलता है। इसको हम लोग क्रॉस वेरीफाई भी कर सकते हैं, ठीक है। काफ़ी सिंपल सा मैंने अप्रोच बताया था। अगर आपका Decimal to Binary पूछा है तो जिस बेस में आपको पूछा है, ठीक है, बाइनरी में आपको ध्यान में रखना होगा। 127 टू अगर बाइनरी में क्वेश्चन में पूछा गया कि 127 जो हमारा Decimal में है वो हमें बाइनरी में कन्वर्ट करना है, तो बाइनरी का ध्यान में रखना होगा आपको बेस, ये इंपॉर्टेंट है।
ये बेस अगर हमारा टू है तो इसको हम लोग डायरेक्टली टू से डिवाइड करना चालू कर देंगे। जो भी हमारा रिमाइंडर आएगा उसको हम लोग वैसा लिखना चालू करेंगे, ठीक है। One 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 one, okay, कुछ इस तरीके से। ओके, सबसे पहले हम लोग जो यहाँ का डिजिट लिखेंगे ये होगा हमारा मोस्ट सिग्निफिकेंट डिजिट जो आया हमारा, ये यहाँ पे वन। यहाँ से हम लोग कुछ इस तरीके से लिखना चालू करेंगे, from down to up, down to up आपको लिखना होगा, ठीक है। अब आपको समझ में आया होगा from decimal number system to binary number system. अभी हम लोग इसको मिटा के हम लोग Decimal to Octal में देखते हैं कन्वर्जन। ऑक्टल का आपको ध्यान में रखना होगा, ऑक्टल का कितना बेस रहता है, ऑक्टल का बेस रहता है एट, ठीक है। तो सिंपली हमारा जो Decimal Number System है इसको हम लोग एट से डिवाइड कर देंगे, ठीक है। तो वन ट्वेंटी सेवन को अगर हम लोग एट से डिवाइड करते हैं चालू कर दे तो एट को अगर हम लोग फिफ्टीन एट ज़ा करते तो ध्यान में रखना होगा फिफ्टीन एट ज़ा कितना होगा हमारा वन ट्वेंटी, करेक्ट। तो बचेगा कितना हमारे पास सेवन। अगर एट को हम लोग फिर से फिफ्टीन को अगर हम लोग फिर से एट से डिवाइड करते हैं तो हमारे पास कितना आएगा एट वन ज़ा एट और हमारे पास बचेगा कितना सेवन, ओके। तो ये जो वन बचा है इसको आपको छोड़ना नहीं है, मैंने आपको यहाँ पे मेंशन कर देता हूँ। यहाँ पे जो वन बचता है सेवन सेवन, ये हो गया हमारा फाइनल नंबर। इसी को भी हमको ऐसा लिखना होगा, ठीक है। यहाँ से चालू करना वन सेवन सेवन से, ओके। तो हमारा जो वन ट्वेंटी सेवन का जो बेस टेन है इसको अगर हम लोग ऑक्टल में कन्वर्ट करते हैं तो कैसा आएगा one seventy seven to the base, यहाँ पे बेस कितना आएगा एट आएगा। ये आपका फाइनल आंसर हो गया, ठीक है। दैट मीन्स 127 अगर आप Decimal में लिखते हैं तो आपको ऑक्टल में इसको 177 लिखना होगा 127 को, ठीक है। ये हो गया कन्वर्जन। सिंपली मैंने क्या बताया, इसका बेस टेन है, ऑक्टल का बेस आपको पता है एट, वन ट्वेंटी सेवन को एट से डिवाइड कर दो, जो भी रिमाइंडर आता है यहाँ से ऐसा नीचे से ऊपर तक इसको कलेक्टिवली लिखना चालू कर दो। सिंपल टेक्निक्स है, कोई इसमें कन्फ्यूजन नहीं। लेकिन मैं आपको बता दूँ एक मार्क यहाँ पे हंड्रेड परसेंट मैं आपको अश्योरिटी के साथ बता दूँ, चाहे वो टेक्निकल एग्जामिनेशन हो, इलेक्ट्रिकल, कंप्यूटर या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स से रिलेटेड, या फिर I B S, R R B P O या फिर assistant R R R B assistant mains के एग्जामिनेशन में भी ये क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकता है। कंप्यूटर रिलेटेड, कंप्यूटर अवेयरनेस से रिलेटेड क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अभी हम लोग जल्दी से जल्दी देखते हैं कि वन ट्वेंटी सेवन अगर हमारे पास Decimal में गिवन है तो हम लोग इसको Hexadecimal में कैसे कन्वर्ट करें। हमारे पास बेस कितना रहेगा, सिक्सटीन रहेगा, तो चलिए हम लोग इसको सिक्सटीन से डिवाइड कर लेते हैं। वन ट्वेंटी सेवन को अगर हम लोग सिक्सटीन से डिवाइड करते हैं, ठीक है, तो मैंने आपको बताया था Hexadecimal में फ्रॉम टेन, टेन टू फिफ्टीन तक हमारे पास अल्फ़ाबेट्स रहते हैं ए टू एफ, ओके, ये मैंने आपको बताया था टेन टू फिफ्टीन तक ए टू एफ रहते हैं। तो यहाँ पे आपको एक चीज़ मेरे को ध्यान में रखनी होगी, ठीक है। अभी हम लोग उसको डिवाइड करते हैं, वन ट्वेंटी सेवन को अगर हम लोग डिवाइड करते हैं सिक्सटीन से तो हमारा एक कंप्लीट जो फ्रैक्शन रहेगा जिससे हम लोग डिवाइड कर सकते हैं वो रहेगा सिक्सटीन इंटू सेवन कर लेते, ठीक है। तो हमारा रहेगा वन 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 ट्वेल्व, ठीक है, हंड्रेड एंड ट्वेल्व, ओके। तो सिक्सटीन सेवन जा हंड्रेड एंड ट्वेल्व, ओके। तो यहाँ पे सेवन हुआ, तो अगर हम लोग वन ट्वेंटी सेवन को वन ट्वेंटी सेवन में से हंड्रेड एंड ट्वेल्व को माइनस करते हैं तो हमारे पास कितना आता है? फिफ्टीन। तो हमारे पास बचा कितना? फिफ्टीन, करेक्ट। यही हमारा इसका आंसर हो गया। ओके, अभी हम लोग इसको फर्दर डिवाइड नहीं कर सकते सेवन को, करेक्ट। तो हमें लिखना कैसा है, कुछ इस तरीके से लिखना चालू करना है, ठीक है, ऐसा, ठीक है। तो सेवन और फिफ्टीन ये हमारा इसका आंसर आ गया, ठीक है। बट आपको मैंने बताया था ये जो फिफ्टीन रहता है इसको Hexadecimal में हम लोग क्या लिखते हैं, एफ लिखते हैं। आपको फर्स्ट रिवाइंड करके आप देख सकते हो, ठीक है। तो आपका फाइनल आंसर क्या आ जाएगा, सेवन एफ। ओके, ये आपका इसका बेस कितना रहेगा, बेस रहेगा आपका इसका सिक्सटीन, ठीक है। Hexadecimal में इसका फाइनल आंसर क्या आ जाएगा, from decimal to hexa seven F, इसका जो बेस है वो है सिक्सटीन, ठीक है। अगर आपको क्वेश्चन ऐसा आता है कन्वर्ट द फॉलोइंग, ठीक है, टू what, to ऐसा सिक्सटीन आता है तो यहाँ पे सिक्सटीन से आपको समझ में आएगा कि हमारा Hexadecimal का नंबर सिस्टम है, ठीक है। तो उसका करेक्ट आंसर आ जाएगा सेवन एफ, ठीक है। तो अभी आपको ये समझ में आया होगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट और बेसिक क्वेश्चन है, यही एग्जामिनेशन में आपको देखने को मिलता है। देखते हैं हमारा नेक्स्ट कन्वर्जन। अभी हमारे पास binary number system के बने, ठीक है। बाइनरी कुछ इस तरीके से दिखता है, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हो one zero zero one one zero या वन में रहता है और इसका, इसका जो बेस रहता है वो रहता है हमारा टू, ओके। तो अभी हम लोग यहाँ पे देखते हैं, ओके, अभी हमें Decimal में कन्वर्ट करना है, सो that हमारा जो बेस कितना रहेगा, बेस रहेगा हमारा टेन। Octal में कन्वर्ट करना है, बेस रहेगा एट। बेस काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखिएगा। हेक्सा में करना है, बेस रहेगा सिक्सटीन, ठीक है। अभी हमारे पास Binary to Decimal में कन्वर्ट करना है, इसकी भी काफ़ी सिंपल टेक्निक्स है, काफ़ी दो तीन टाइप के अप्रोच है, मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे जो वन जीरो जीरो अगर ये नंबर दिखा बाइनरी, आपको Decimal में कन्वर्ट करना होगा, सिंपल है, टू रेस्ट पावर जीरो से लिखना चालू कर देना है, two raised power one, two raised power two, three, four, five, six, seven, eight, ठीक है। यहाँ पे टू रेस्ट पावर जीरो का वैल्यू कितना आएगा, let me change the colour, one two four eight sixteen thirty two sixty four one twenty eight two fifty six, correct. Two raised power eight अगर आप करते हो तो हमारे पास कितना आता है, टू फिफ्टी सिक्स, ओके। तो यहाँ पे जितने वंस है तो यहाँ से इस नंबर से लिखना चालू कर देना फ्रॉम लेफ्ट हैंड, ओके। तो हम लोग यहाँ पे लिख लेते हैं one zero one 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 zero zero one, correct. तो अभी इसकी सबकी एडिशंस करनी पड़ेगी हमें, ठीक है। और यहाँ पे मैं आपको बता दूं, जहाँ पे जीरो है ये नंबर कंसिडर नहीं करना, ठीक है। यहाँ पे भी नंबर है, ये नंबर कंसिडर नहीं करना, यहाँ पे भी जीरो है, ये नंबर कंसिडर नहीं करना, ठीक है। और बाकी जहाँ पे भी वन है, ठीक है, रिस्पेक्टिव, इन सब के एडिशन करना पड़ेगा, करनी पड़ेगी आपको। That means हमारे पास कौन से कौन से नंबर्स आते हैं, वन ट्वेंटी एट, सिक्सटीन नंबर आता है हमारे पास, एट आता है, फोर आता है और वन आता है। इसका अगर आप एडिशन करते हो, ओके, तो इसका एडिशन आपका कितना आता है, वन फिफ्टी सेवन, ठीक है। One twenty eight plus sixteen plus eight plus four plus one, तो आपका जो फाइनल एडिशन आता है इसका 157। ये अगर हमारा आ गया normal day to day life में जो हम लोग Decimal number system यूज़ करते हैं, that means अगर अब आपके पास ये Binary में ये नंबर गिवन है तो आपके पास इसका फाइनल आंसर क्या है 157 टू द बेस 10, ये आपका आंसर हो जाएगा इस केस में, ठीक है। अभी हमने कंसिडर कर लिया, ये आपको लाइन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखनी होगी, ठीक है। सो अगर आपके पास Binary में गिवन है one double zero triple one zero one to the base two, तो आपको इसका Decimal में आंसर रहेगा 157 टू द बेस 10, ठीक है। अभी हम लोग इसी को Binary को हम लोग Octal में कन्वर्ट करते हैं। काफ़ी बार आपको रिवाइज कराते चला रहा हूँ, Octal है नंबर, उसका बेस कितना रहेगा, उसका बेस रहेगा 8, Octal 8, ठीक है, इसका बेस रहेगा 8। अभी इस केस में क्या करना पड़ेगा, ये काफ़ी क्रूशियल स्टेप है, ठीक है। हमारे पास नंबर्स लिख लेना है, ठीक है, 1 0 0 1 1 1 0 1। लीस्ट सिग्निफिकेंट डिजिट से हमें ग्रुप करने पड़ेंगे। अगर 8 है इसका बेस तो हमें ग्रुप बनाने पड़ेंगे तीन दिन के, ठीक है। तो अभी हम लोग तीन दिन के ग्रुप बनाते हैं, ये हमारा फर्स्ट ग्रुप हो गया, ये हमारा सेकंड ग्रुप हो गया, थर्ड ग्रुप हो गया। यहाँ पे हम लोग जीरो लगा देंगे क्योंकि इसका कोई सिग्निफिकेंस ही नहीं है, जीरो कितने भी यहाँ पे लगाते थे, ठीक है। ओके, ये हो गया हमारा फर्स्ट ग्रुप, ये सेकंड ग्रुप, ये थर्ड ग्रुप। तो हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे मैंने आपको बताया था two raised power zero, two raised power one, two raised power two, इसका वैल्यू होता है वन, इसका वैल्यू होता है टू, इसका वैल्यू होता है फोर, ठीक है। यही ग्रुप में आपको फॉलो करना पड़ेगा, two raised power zero, two raised power one, two raised power two, okay, one two four, two raised power zero, two raised power one, two raised power two, ये कितना हो गया one two four, two raised power zero, two raised power one, two raised power two, four two one, correct. तो यहाँ पे जहाँ पे भी जीरो है तो उस वैल्यूज को कंसिडर नहीं करना है, यहाँ पे आपको ध्यान में रखना होगा वाइल कन्वर्जन, जैसे अभी हमने Binary to Decimal में देखा होगा, ठीक है। तो यहाँ पे कितना हो जाएगा आपका, इस केस में हो जाएगा, यहाँ पे वन है, यहाँ पे that means four plus one कितना हो जाएगा फाइव, इस केस में हमारा फाइव आ गया ये ग्रुप का, ठीक है। और मैं आपको सिंपल भी बता दूँ, अगर आपको वन जीरो वन भी है, ऐसा आपको Binary में गिवन है, तो आपको कन्वर्ट करने का यहाँ पे जो फर्स्ट वैल्यू रहता है वो रहता है वन, यहाँ पे टू रहता है, बट यहाँ पे कंसिडर नहीं तो इसको कंसिडर नहीं करना, ठीक है। अगर आपका यहाँ पे वन है तो ये हो गया फोर, फोर प्लस वन आपको कंसिडर करना पड़ेगा, वो हो जाएगा आपका फाइव, ठीक है। सिंपल है। देखिए अगर आपको, मैं आपको बताता था zero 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 one one zero one zero one one, ठीक है। तो ये वैल्यू होगी आपकी जीरो, ये होगी आपकी वैल्यू वन, ये होगी टू, ठीक है, क्योंकि वन जीरो है, और ये होगी आपकी वैल्यू थ्री, ठीक है। इस तरीके से आपको लेके हुए चलना है, ठीक है। तो यहाँ पे हो गया आपका फाइव, इधर क्या हो जाएगा आपको, यहाँ पे टू प्लस वन कितना हो जाएगा थ्री, इस केस में क्या हो जाएगा हमारा टू रेस्ट पावर वन पे है, टू है, तो यहाँ पे टू थ्री फाइव, ये हमारा फाइनल आंसर आ जाएगा। काफ़ी सिंपल है, ठीक है। तो that means हमारा जो ये इस Binary का जो आंसर आया Octal में अगर हम लोग कन्वर्ट करते तो यहाँ हमारे पास करेक्ट आंसर आ जाएगा two thirty five, two thirty five, ये हो गया हमारा बेस एट, ये अब हमारा फाइनल आंसर है, ठीक है। That means अगर आपके पास ये Binary नंबर गिवन है जिसमें हमने Octal में कन्वर्ट करेंगे तो हम इसको हमको इसे two thirty five to the base eight लिखना पड़ेगा, ओके।
ठीक है, तो I hope आपको सारी चीज़ें आपको समझ में आ रही होगी। काफ़ी छोटी से छोटी डिटेल्स में आपको शॉर्टकट मेथड से समझा रहा हूँ, सो that आप एग्जामिनेशन में कभी आपको रिकॉल करने की ज़रूरत ना पड़े, आपको देखते ही क्वेश्चन को आपको टिक कर सके। ये मेरा पढ़ाना अगर आपको पसंद आ रहा हो तो इस सेशन को लाइक करें, आपके फ्रेंड के साथ में शेयर करें और साथ ही साथ कोचिफाई चैनल को सब्सक्राइब भी करें और बेल नोटिफिकेशन को क्लिक करेगा सो that मेरे नेक्स्ट सेशंस को आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सके। ओके, देखते हैं हमारे Binary to Hexadecimal में हेक्सा का बेस कितना 16 है। ओके, बेस 16 है तो इसमें जो ग्रुप करने पड़ेंगे आपको बिट्स के, वो करने पड़ेंगे चार के। इसमें कितना ग्रुप करने पड़े, तीन के। चार के that means two raised power zero, two raised power one, two raised power two and two raised power three. One two four eight, ये ग्रुप में आपको चलना पड़ेगा। अभी हमने तीन के ग्रुप बनाए थे, अभी हमें चार के ग्रुप बनाने पड़ेंगे। ठीक है, हम लोग नंबर्स को लिख लेते हैं one zero zero one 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 zero one. Okay, अभी हम लोग इसके चार चार के ग्रुप बनाते थे। ओके, तो ये हमारा फर्स्ट ग्रुप हो गया, ये हमारा सेकंड ग्रुप हो गया। तो इसमें हम लोग लिखते हैं इसका वैल्यू कितना है वन टू फोर एट, तो four plus eight plus four, two का जीरो है यहाँ पे, तो हम लोग इसको कंसिडर नहीं करेंगे। ठीक है, that means eight plus four plus one ये भी हमको लेना पड़ेगा। ठीक है, कितना हो गया थर्टीन, इसको हम लोग थर्टीन लिख लेते हैं। थर्टीन हम लोग लिखते नहीं है, यहाँ पे ध्यान में रखना होगा। यहाँ पे भी वन टू फोर एट, ठीक है, एट प्लस ये हमारा वन कितना हो जाएगा नाइन, नाइन एंड थर्टीन। ठीक है, that means अगर हम लोग ऐसा Hexadecimal में लिखते हैं तो नाइन थर्टीन, बट आपको पता है यहाँ पे हम लोग थर्टीन नहीं लिखते। थर्टीन की जगह हम लोग क्या लिखते हैं यहाँ पे डी। ओके, तो आपका फाइनल आंसर आ जाएगा nine D to the base sixteen. Okay, तो अगर हम लोग इसको बाइनरी टू हेक्सा में कन्वर्ट करते हैं तो नाइन डी हमारा आंसर आ जाएगा, इसका बेस हमारा सिक्सटीन आ जाएगा। ठीक है, I hope आपको समझ में आ रहा होगा। अभी हमारा फाइनल आता है, अभी हमारा थर्ड जो स्टेप है उसमें हमें ऑक्टल दिया है, हमको Hexadecimal में कन्वर्ट करना है। ठीक है, यहाँ पे ऑक्टल का बेस एट है और हेक्सा का बेस हमारा सिक्सटीन रहेगा। ये कैसे करें, ये भी यहाँ पे एक क्वेश्चन है। ठीक है, क्योंकि इंटरमीडिएट यहाँ पे कन्वर्जन दिया है, तो हम लोग सबसे पहले क्या करना है, इस ऐसे कंडीशन में जो यहाँ पे नंबर गिवन है, जो भी बेस में है, हम लोग इसको सीधा सीधा बाइनरी में कन्वर्ट कर देंगे। ठीक है, थ्री फोर्टी फाइव को अगर हमें बाइनरी में कन्वर्ट करना होगा, ठीक है, टू द बेस टू, तो हम लोग इसको कैसे कन्वर्ट करेंगे। मैंने आपको बताया था ऑक्टल में तीन के ग्रुप रहते हैं, तो तीन के ग्रुप में आपको फाइव को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं मैंने आपको बताया था। तीन तीन का two raised power zero, two raised power one, two raised power two, ये प्लेस वैल्यूज होती है। ठीक है, तो इस केस में हम लोग फाइव को कैसे कंसिडर करेंगे, यहाँ पे टू रेस्ट पावर टू को अगर फोर टू वन लिख लेते हैं तो फाइव को कैसा करना पड़ेगा, यहाँ पे वन लिखना पड़ेगा, फोर प्लस वन फाइव, तो जीरो टू की जगह हमें जीरो लिखना पड़ेगा और वन की जगह हमें वन ही लिखना पड़ेगा, तब जाके हमारा फाइव बनेगा ये। ठीक है, Decimal में, और ये हो गया हमारा बाइनरी में। फोर की कंडीशन में कैसा होगा, हमारे पास ये जो यहाँ पे वैल्यू है, ये हमें वन रखना पड़ेगा, यहाँ पे बाकी के दोनों डिजिट जीरो रखना पड़ेगा, ठीक है। मैं आपको फिर से चीज़ें बता देता हूँ, ठीक है, छोटी सी छोटी चीज़ें, ठीक है। टूरिस्ट यहाँ पे आ जाएगा फोर, यहाँ पे आएगा आप टू, यहाँ पे आएगा वन, ठीक है। तो यहाँ पे हमने जीरो लिख लिया, जीरो, और यहाँ पे आ गया वन, ओके। ये हमने नंबर कंसिडर कर लिया पहला, ये होगा रहा हमारा सेकंड नंबर। थ्री के कंडीशन में हम लोग कैसे लिखेंगे, इस केस में हमारा आ जाएगा जीरो वन वन, ठीक है। इस केस में क्या आएगा फोर, इस केस में आएगा टू, इस केस में आएगा वन, टू प्लस वन आ गया हमारा थ्री, ठीक है। क्या आ गया, ये हमारा आ गया नंबर जीरो वन वन। सेक्शन हमारा क्या नंबर आया वन जीरो जीरो, लास्ट हमारा नंबर क्या है वन जीरो वन। ये हो गया हमारा Binary में कन्वर्ट, ओके। अभी आपको पता है सिंपल है, इसमें Binary में एक बार कन्वर्ट हो गया, ठीक है, zero one one zero triple one double zero one nought one one zero one, ये अगर हमारा Binary में कन्वर्ट होता है तो हमें इसको Hexadecimal में कन्वर्ट करना है। हेक्सा में आपको पता है आपको ग्रुपिंग कितने करने हैं, ग्रुपिंग करने हैं आपको चार के, ठीक है। तो ये पहले चार हो गए, नेक्स्ट ये आपके फोर हो गए, ओके। यहाँ पे ज़ीरो का कोई सिग्निफिकेंस नहीं रहेगा, ठीक है। तो आपको ज़ीरो वन ज़ीरो वन में आपको कैसे लिखते हैं हम लोग, इसको लिखते हैं फाइव, ओके। और Binary में अगर हम लोगों को टूरिस्ट पावर, ये जो लाइन है two raised power zero, two raised power one, अगर यहाँ पे अगर कंसिडर करते हुए चलते, ठीक है, तो यहाँ पे कितना वैल्यूज़ है ज़ीरो वन ज़ीरो वन, ठीक है, ज़ीरो वन ज़ीरो वन, ठीक है। तो इस केस में क्या हो जाएगा हमारा फोर प्लस वन फाइव, ठीक है। और इस केस में हमारा कितना हो जाएगा, इस केस में आ जाएगा हमारा फोर्टीन, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे आपको वैल्यू आती है eight plus four plus two zero, ठीक है। ये अगर आपका ग्रुप कंसिडर करते तो ठीक है, तो आपका वैल्यू आ जाएगा फोर्टीन। बट आपको हेक्सा में फोर्टीन को फोर्टीन नहीं लिखना है, आपको हेक्सा में इसको लिखना है ई, ठीक है। तो आपका जो फाइनल आंसर आ जाएगा E five to the base sixteen, ठीक है। ये दैट मीन्स इसका फाइनल आंसर रहेगा आपका थ्री फोर्टी फाइव का। अगर आपको आंसर लिखना है हेक्सा में तो ई फाइव आपको लिख सकते हो, जिसका बेस रहेगा आपका सिक्सटीन। देखिए मैं आपको एक से एक बार फिर से रिवाइज कर देता हूँ। थ्री फोर्टी फाइव हमारा जो था ऑक्टल में था, जिसका बेस एट था, तो हमने ऑक्टल का है तो तीन के ग्रुप करने, ठीक है, two raised power zero, two raised power one, two raised power two के जो लाइन में है, ठीक है, that means one two four के। आप सीधा सीधा मैं आपको रिपीटेडली इसलिए बता दूँ कि आपके छोटे आपके कंसेप्ट क्लियर हो सके, ओके। तो टू रेस्ट पावर जीरो है, two raised power one, two raised power two, जिसमें हम की वैल्यूज आती है place value one two four, okay. तो आपको ध्यान में रखना होगा फाइव को हम लोग कैसे लिखते हैं, फाइव को हम लोग सिंपल है, ये तीनों की तीनों के ग्रुप है, तो यहाँ पे वन जीरो वन आएगा, इसमें हमारा फाइव हो जाएगा। फोर को हम लोग कैसे लिखेंगे, ठीक है, यहाँ पे हमारा वन रहेगा क्योंकि आपको इसको वन लिखना होगा, ठीक है, सो दैट हमारा फोर आएगा, ओके, और बाकी जो दो, दोनों भी प्लेस जीरो रहेगा, ठीक है, तो आ गया हमारा फोर। थ्री को हम लोग कैसे लिखते हैं, यहाँ पे अगर टू रेस्ट पावर जीरो को अगर हम लोग यहाँ पे इस प्लेस में अगर हम लोग वन कंसिडर करते हैं और यहाँ पे भी अगर वन कंसिडर करते हैं Binary में, तो यहाँ पे आपका टू और यहाँ पे आएगा वन और इधर आएगा आपका इस प्लेस में ज़ीरो। तो ये आपके आगे नंबर्स, ठीक है। तो ज़ीरो वन वन, ये भी दूसरा number one double zero one zero one, इसको आपने कन्वर्ट कर दिया Binary में, ठीक है। फर्स्ट ऑक्टल टू हमने कन्वर्ट कर दिया Binary में। इसको अगर हमको हेक्सा में कन्वर्ट करना है तो इसमें आपने चार चार के ग्रुप बना लिए, ठीक है। इसमें चार में ग्रुप बना लिया तो ये जो Binary का Decimal में कितना वैल्यू होता है, फाइव होता है, और ये जो आपके ट्रिपल वन जीरो का जो आता है ये होता है फोर्टीन, ठीक है। तो फोर्टीन को हम लोग कैसे लिखते हैं एग्जाम में, ये लिखते हैं, ठीक है। फाइनल आंसर आ जाएगा ई फाइव जिसका बेस है सिक्सटीन, ये इसका फाइनल आंसर आ जाएगा। काफ़ी डिटेल में मैंने आपको ईजी वे से आपको एक्सप्लेन किया है, ओके। देखते हैं हमारा लास्ट कन्वर्जन। अभी हमारा उल्टा है कन्वर्जन यहाँ पे। इस केस में क्या है, हेक्सा टू हमें ऑक्टल कन्वर्ट करना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये भी, ठीक है। हेक्सा टू ऑक्टल कन्वर्जन के लिए सेम प्रोसीजर रहेगा, ठीक है। यहाँ पे हमारे पास ए है, बी है और सिक्स है, ठीक है। मैंने आपको बताया था ए बी सिक्स का वैल्यू क्या होता है। हेक्सा में ग्रुप कितने रहते हैं, ग्रुपिंग रहते हैं हमारे चार के, ठीक है। तो ए को हम लोग क्या लिखते हैं, ए को लिखते हैं हम लोग टेन, बी को कितना हम लोग लिखते हैं, बी को लिखते हैं अलेवन, सिक्स को हम लोग कितना लिखते हैं, सिक्स ही लिखते हैं Decimal में, ठीक है। तो इसमें पेयर का अगर हम लोग चार के करते तो सिक्स के और पेयर करने पड़ेंगे तो हम लोग जीरो वन वन जीरो करते, ठीक है। तो ये भी मैंने आपको बताया था। इस केस में क्या हो जाएगा, two raised power two three, ठीक है। तो वन टू फोर एट, ठीक है। टू प्लस फोर कितना हो जाएगा आपका सिक्स, करेक्ट। इस केस में क्या हो जाएगा, इसको अगर हम लोग एलेवन जो है हमारा Decimal में अगर Binary में लिखते हैं तो Binary में हम लोग कैसे लिखेंगे, वन जीरो वन वन। देखिए मैं अभी भी आपको क्लियर नहीं हो रहा होगा तो मैं आपको फिर से यहाँ पे बता देता हूँ। कोई भी एक नंबर है आपको, जैसे टू हो गया, थ्री फोर फाइव, जो Decimal number system को Binary में कन्वर्ट करना होगा तो ये आपको एक लाइन ध्यान में रखनी होगी। सीधा यहाँ पे ऐसा लिख लेने का कोई भी पेपर पे नॉर्मल one two four eight sixteen thirty two, ठीक है। जो भी आपको नंबर करने होंगे, कन्वर्ट करने होंगे, जैसे आपको नंबर बताया है आपको कन्वर्ट करना है सिक्सटीन प्लस फोर ट्वेंटी, अगर आपको ट्वेंटी दिया है आपको कन्वर्ट करना है उसको Binary में जिसका बेस टू है, तो यहाँ पे सिक्सटीन के जगह वन लिख लेने का और यहाँ पे जो फोर की जगह यहाँ पे वन लिख लेने का, ठीक है। तो one zero one zero zero, ठीक है। That means अगर आपका ट्वेंटी Binary ट्वेंटी अगर Decimal में है तो उसका Binary में आपको कैंसर आ जाएगा one double zero one zero one double zero to the base two, ये हो गया आपका कन्वर्जन, ठीक है। इसी तरीके से हमने यहाँ पे कन्वर्ट किया, बी को हमने one double zero one one में कन्वर्ट कर लिया। आप इसको क्रॉस वेरीफाई भी कर सकते हो, ठीक है। तो इसमें आ जाएगा हमारा ये वैल्यू, देन ए का जो वैल्यू आ जाएगा टेन का, टेन को हम लोग कैसे रिप्रेजेंट करते हैं वन जीरो वन जीरो, ठीक है, ये आ गया। तो हम लोग फाइनली इसको लिख लेते हैं, ओके।
जो पेयर चार चार किसमें पेयर हमने कन्वर्ट किया था, ठीक है। तो हमारे पास मैं यहाँ पे एक बार मिटा देता हूँ, आप ये नंबर्स को ध्यान में रखिएगा, ठीक है। यहाँ पे फिर से लिखना पड़ेगा, ठीक है, one zero one zero one zero double one zero one one zero, okay. अभी हमें इसके पेयर करने पड़ेंगे तीन के, ठीक है, क्योंकि ऑक्टल में जो हम लोग ग्रुप करते हैं वो रहेगा हमारा तीन का, ठीक है। तो इसमें हम लोग यहाँ पे मैं हाईलाइट कर देता हूँ, इसमें एक ग्रुप हो गया, इसमें एक दूसरा ग्रुप हो गया, third group, then last group, okay. इसी को हम लोग सेम कन्वर्ट करेंगे, ठीक है। ये हमारे पास बाइनरी में आ गया तो ओके, देखिए मैं आपको बता देता हूँ, ओके। इस केस में क्या हो जाएगा, zero one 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 zero का एक ग्रुप हो गया, ये दूसरा ग्रुप हो गया, ये तीसरा ग्रुप हो गया और चौथा ग्रुप हो गया, ठीक है। वन वन जीरो को हम लोग क्या लिखते हैं, वन वन जीरो को हम लिखते हैं सिक्स, वन वन जीरो को यहाँ पे सिक्स आ जाएगा। जीरो वन जीरो को यहाँ पे टू रेस्ट पावर वन के प्लेस पे वन है, तो ठीक है, तो हमारा वैल्यू कितना आ जाएगा two, two raised power two के जगह पे वन है, टू रेस्ट पावर वन के जगह पे हमारा वन है, ठीक है। तो आपका वैल्यू कितना आ जाएगा, फोर प्लस वन फाइव, ठीक है, फाइव टू सिक्स सिक्स ये हो गया हमारा ऑक्टल में वैल्यू, ओके। तो दैट मीन्स अगर हमारा A B six to the base sixteen है तो हमें ऑक्टल में इसको कैसा कन्वर्ट करना होगा, फाइव टू सिक्स सिक्स हम लोग इसको ऑक्टल में लिखेंगे, ठीक है। आपको सेशंस को कहीं पे भी स्किप नहीं करना है, काफ़ी डिटेल में मैंने आपको एक्सप्लेन किया और काफ़ी शॉर्ट मेथड से आपको कन्वर्जन बताया, इससे आप कोई भी बेस टू कोई भी any base to any base आप कन्वर्जन कर सकते हो, ओके। तो आई होप आपको इस सेशन समझ में आएगा। नेक्स्ट सेशन के लिए मैं आपको क्वेश्चन छोड़ के जा रहा हूँ, वो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ठीक है। Two forty five to the base eight आपको ये सारे कन्वर्जन करके आपको मुझे करेक्ट आंसर कमेंट बॉक्स में प्रोवाइड करना है, ठीक है। तो सो आई होप आपको इस सेशन समझ में आएगा। आपको हमारे चैनल कोचिफाई को सब्सक्राइब करना है, आपको हमारे Telegram channel Coachify underscore official को ज्वाइन करना है, इस सेशन को आपके फ्रेंड के साथ में भी शेयर करना है ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप ग्रुप पे, सो दैट इनको भी इसका बेनिफिट हो सके। So till the next time I will see you and have a nice day.